हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर करूँगी आप सबके साथ सूजी की एकदम से खस्ता मठरी। ये हम बड़े ही मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे और बहुत ही tasty बनकर तैयार होंगी। इसे आप एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमें मठरी बनाने के लिए यहाँ पर चाहिए एक कटोरी भर करके सूजी। सूजी हम ये बारीक वाली सूजी लेंगे जिससे हम हलवा बनाते हैं, यही वाली, और इसे हम कटोरी से माप कर ही लेंगे। और तीन चौथाई कटोरी भर करके हम लेंगे यहाँ पर गेहूं का आटा। जो नॉर्मली रोटी बनाते हैं हम यही वाला आटा लिया है, इसको हमने छान करके ले लिया है। अब लेंगे आधा कटोरी, उसी कटोरी को माप कर यहाँ पर पिसी हुई चीनी। मीठा आप इतना ही डालिए, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो एक दो चम्मच ऊपर नीचे कर सकते हैं आप। और एक चम्मच यहाँ पर सफ़ेद तिल और तीन चार ये हमने इलायची को कूट कर लिया है। इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर कर देंगे अच्छे से मिक्स। सभी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे हम यहाँ पर घी। घी हमने यहाँ पर एक चौथाई कटोरी ली है। एक बार में सारा नहीं डालेंगे, हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे जितना हमें ज़रूरत महसूस होगी। हम यहाँ पर अच्छे से कर देंगे इसको घी में मिक्स। इसकी जगह पे आप यहाँ पर तेल भी यूज़ कर सकते हैं। मोइन को हमें यहाँ पर इतना ही डालना है, अगर ज़्यादा मोइन पड़ेगा तो इसमें आपकी मठरी जो है बिखरने लगेगी। अब इसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर दूध। दूध हमने जो है आधा कटोरी लिया है, इसको हमें हल्का सा गर्म कर लेना है और उसके बाद ही हम इसमें आटा लगाएंगे अच्छा सा, जिससे हमारी सूजी जो है अच्छे से फूल जाएगी गर्म दूध डालने से। और यहाँ पर हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध डालना है। लगभग आधा कटोरी के करीब यहाँ पर दूध लगा है। और यहाँ पर थोड़े से चार पांच का बादाम को मैंने इस तरह से कट करके ले लिया बारीक बारीक। ये सब ऑप्शनल है, इसकी जगह पे आप जो भी चीज़ चाहे, इसकी जगह पे आप नारियल का बुरादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लीजिए हमारा यहाँ पर डो जो है अच्छे से लग गया है। एक कटोरी में से थोड़ा सा दूध बचा है, लगभग आधा कटोरी के करीब यहाँ पर हमारा दूध लग गया है। और यहाँ पर हमें डो जो लगाना है एकदम से हार्ड नहीं लगाना, थोड़ा सॉफ्ट ही लगाना है, जिससे कि हमारी सूजी फूलेगी तो बाद में ये हार्ड होगा। और 10 मिनट रेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर आटा हमारा अच्छे से हो गया है सेट। अगर आपको यहाँ पर लगे कि आटा थोड़ा हार्ड है, आपकी मठरी अच्छे से नहीं बन रही है, तो इसकी जगह पे आप क्या करें कि थोड़ा सा दूध गर्म कर ले, उसको यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके डालें और दोबारा से आटा को थोड़े से अच्छे से इसको मथ दे। तो अब यहाँ पर चलते हैं हम मठरी बनाने के लिए। हमने आटे को अच्छे से यहाँ पर मसल लिया है। अब इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। इस तरह से हमें बड़ी-बड़ी लोइयाँ बना लेनी है। तो लीजिए हमारी एक लोई बनकर हो गई तैयार। अब मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड करिए, आप चाहे तो इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। और अब इसको हम बेलने के लिए चलते हैं। ये लगेगा कि फट रही है साइड से, तो कोई बात नहीं, इसके कोने फटेंगे तो हमें वैसे भी इसको शेप में कट करना है। इस तरह से हमें हाथों की मदद से इसको थोड़ा सा दबा लेना है। अब बेलन की सहायता से हम इसको बेल लेंगे। हमें यहाँ पर ज़्यादा पतला नहीं बेलना, थोड़ा सा मोटा ही रखना, क्योंकि मठरी जिस हिसाब से रखने आपको उस हिसाब से बेल लीजिएगा।
मैंने इसको ज़्यादा पतला नहीं किया, थोड़ा सा मोटा ही रखा है। अब मैं लूँगी यहाँ पर छोटा सा गिलास है मेरे पास, इसी से मैं इसको कट कर लूँगी। अगर आपके पास गिलास नहीं तो इसकी जगह पे आप कोई भी छोटी सी कटोरी या कोई भी आपके पास कटर वगैरह तो उससे भी आप इसको कट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मठरी बना ली है, जो एक्स्ट्रा आटा है उसको हमने निकाल लिया है। इसको हम दोबारा से लोई बना के बना लेंगे मठरियाँ। अब इसको हमने फोक की सहायता से इस तरह से निशान डाल देंगे, देखने में भी अच्छी लगेंगी और जो हमारी मठरी है वो फूलेंगी भी नहीं। तो लीजिए एक बार में यहाँ पर हमारी सात से आठ जो मठरी बनकर तैयार हो गई है। हमने यहाँ पर सारी मठरियाँ बना ली हैं। अब चलते हैं हम इनको फ्राई करने के लिए। तेल को हमें यहाँ पर हल्का सा गर्म करना है। देख रहे हैं ना आप, जैसे ही मठरी डाले हल्के हल्के बुलबुले यहाँ पर आ रहे हैं। इसी तरह का हमें तेल गर्म रखना है, लो टू मीडियम, ज़्यादा गर्म नहीं रखना है वरना तो जो मठरी हमारी बिखरने लगेगी।
अब यहाँ पर देखिए एक साइड से लग रही नहीं कि ये सिक गई है। अब इसको हम यहाँ पर पलट देते हैं और हमें हल्के हाथ से इसको पलटना है और इसी तरह से हमें हल्के हल्के इसको चलाते हुए पकाना है। और जैसे ही ये दोनों साइड से पिंक कलर हो जाएगा हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि इसका कलर और भी डार्क होगा। जैसे हम निकालेंगे अपने आप में पकती रहती है क्योंकि ये गर्म रहती है। तो लीजिए यहाँ पर हमारा एक बैच बनकर हो गया है तैयार। इसी तरह से हम दूसरा बैच डालते हैं और गैस का फ्लेम हमें याद रखना है कि बिल्कुल कम रखना है, ज़्यादा गर्म नहीं रखना, वरना तो आपकी मठरियाँ जो बिखरने लगेंगी और बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। इस तरह से आप लो में रखेंगे तो आपकी मठरियाँ एकदम से परफेक्ट बनकर एकदम से क्रिस्पी बनी रहेंगी और एक महीने तक भी आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो लीजिए देखिए कितना अच्छा कलर आया मठरी का, दिख रही है ना एकदम से बढ़िया कलर आ गया। इसी तरह से बनाइए। तो लीजिए अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.